हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 10th science 1 का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है ChemicalReactionsandEquations। इसके दो लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, जिसमें मैंने आपको Chemical Reactions, उनको बैलेंस कैसे करना, उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स मैंने ऑलरेडी सिखा दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर एक लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको लाइन वाइज सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। आज हम देखेंगे टाइप्स ऑफ Chemical Reactions, जो बहुत इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी ईजी एंड स्कोरिंग है। शुरू करते हैं। तो टेक्स्ट बुक में यहाँ पे दिया है, chemical reactions are classified into the following four types in accordance with the nature and the number of reactants and the products. Nature माने रिएक्शन कैसा हो रहा है उसके ऊपर उसको क्लासिफाई किया गया, उसको अलग टीम में डाला गया है, and number of reactants and products कितने हैं उसके बेसिस पे भी हम लोगों ने रिएक्शंस को क्लासिफाई किया है। ठीक है, तो अब ये यहाँ पे बहुत डिटेल में दिया है, उसके पहले मैं आपको समरी दे देता हूँ ये चार टाइप की। यहाँ पे देख लो टाइप्स ऑफ रिएक्शंस, इसमें क्या क्या आएगा। सबसे पहला आएगा कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन का वर्ड मीनिंग समझो, कॉम्बिनेशन कंबाइन करना। दो केमिकल है ए और बी, ये दोनों एक साथ कंबाइन हो जाते हैं और बन जाते हैं ए बी। ठीक है, ये ए और बी सिर्फ वेरिएबल लेटर यूज किया है, इसके जगह पे कोई भी केमिकल हो सकता है। ठीक है, जिंक हो सकता है, कॉपर सल्फेट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। बट दो केमिकल कंबाइन करके जब एक केमिकल बनाते हैं तो वो कंबाइन हुए ना, इसलिए इसको सीधा नाम दे दिया, चल भाई तेरे को बोलेंगे कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ठीक है, सेकंड है अपना डीकंपोजिशन रिएक्शन। डीकंपोजिशन में उल्टा होता है, जो कॉम्बिनेशन में था, कॉम्बिनेशन में क्या था, दो लोग मिलके नया एक सिंगल बनाते हैं। डिकम्पोज में एक सिंगल था, वो टूट के टुकड़ों में बट जाता है, इसको बोलते हैं डीकंपोजिशन रिएक्शन। आया समझ में? तीसरा है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेस करना, भगाना। जैसे मैंने यहाँ पे ए बी सी नहीं यूज किया, डब्ल्यू और एस यूज किया है। क्यों? Because मुझे आपको एक और वर्ड का मीनिंग देना था यहाँ पे। ए डब्ल्यू मतलब डब्ल्यू है वीक, उसमें इतनी ताकत नहीं है, और एस मतलब स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग में बहुत ताकत है। ये जब दोनों बाजू में आते हैं तो स्ट्रॉन्ग क्या बोलता है, वीक को बोलता है यहां से निकल, तेरे में कोई ताकत नहीं है, उसको भगा देता है, उसको डिस्प्लेस कर देता है। ये उसकी प्लेस थी, एस ने बहुत ताकत लगा के, क्योंकि एस स्ट्रॉन्ग है, उसने ताकत लगा के वीक को उसकी प्लेस से भगा दिया, डिस्प्लेस कर दिया और खुद वहां जाके बैठ गया। देखो ए एस, बेचारा डब्ल्यू अकेला साइड में रह गया। ओके, एस क्या है, स्ट्रॉन्ग है, डब्ल्यू क्या है, वीक है। तो जब ये ऐसे केमिकल्स होंगे ना, तब आपको ऐसे समझ में आएगा कि एक स्ट्रॉन्ग केमिकल दूसरे कॉम्बिनेशन में से एक वीक को भगा देगा और खुद उसकी जगह पर बैठ जाएगा, उसकी प्लेस से भगा के उसको डिस्प्लेस करेगा और खुद वहां पे जाके बैठ जाएगा, इसीलिए डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन।
ठीक है, चौथा है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इसमें दो बार रिप्लेसमेंट होता है। देखो बच्चों, यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हो ना कि एस ने इसके साथ अपनी जगह बदली कर ली, अदली बदली हो गई। वैसे यहाँ पे डबल अदला बदली है। यहाँ पे आप देखोगे ए बी और सी डी है, ठीक है, तो ए चला गया सी के साथ और बी चला गया डी के साथ। ये डाउन एरो मैंने इसलिए दिया है कि ये दोनों में से एक ऐसा होगा जो वहां पे प्रेसिपिटेट छोड़ेगा। प्रेसिपिटेट मतलब आपको मैं समझाऊंगा जब रिएक्शन करूंगा तब, बट ये डाउन एरो वहां पे डाल देना, ठीक है। अभी डाउन एरो इग्नोर करना है तो इग्नोर कर लो, बट डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, दो केमिकल है, उसमें से ये केमिकल का ये पार्ट किसी और के साथ जा रहा है, सी के साथ, और बी वाला डी के साथ, और देखो केमिकल्स कैसे आ रहे हैं। आया समझ में? नहीं समझ में आया तो टेंशन मत लो, ये एक समरी दे रहा था मैं चारों रिएक्शन की, बस यही है टाइप्स ऑफ रिएक्शंस। इसमें एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शंस भी होते हैं, वो हम आगे चेक करेंगे, बट पहले ये चार रिएक्शन टाइप्स जो है वो स्टडी करते हैं। अब आते हैं टेक्स्ट बुक में और डिटेल में एक एक रिएक्शन देखते हैं, ठीक है। तो पहला टाइप है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। क्या था combination reaction? A plus B मिलके बना देते हैं ए बी, ठीक है, कंबाइन हो गए वो लोग। इसमें एक एक्सपेरिमेंट दिया है यहाँ पे, ये जो अपैरेटस लिखा होता है ना, अपैरेटस मतलब ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको टेस्ट ट्यूब लगेगी, ग्लास रॉड लगेगा एंड बीकर लगेगा। 99% ऑफ द स्कूल्स में ये करके भी नहीं दिखाएंगे, अगर आपके स्कूल में करके दिखा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, बट सारे स्कूल्स के पास ये सब नहीं होता है, ठीक है। केमिकल्स सारे नहीं होते या फिर लैब फंक्शनिंग नहीं होती, सारे बच्चों को शायद देखने भी नहीं मिलता बिकॉज एक एक क्लास में बहुत बच्चे हैं। तो मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे जितना हो सके आपको बता सकूं, बट रिएक्शंस तो मैं एकदम डिटेल में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें ली आपने, हाइड्रोक्लोरिक एसिड लिया, एमोनिया का सोल्यूशन लिया और स्लेक्ड लाइम, ये सब ले लिया केमिकल्स। उसके बाद आपने क्या किया, आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है वो टेस्ट ट्यूब में लिया, ठीक है। फिर आपने टेस्ट ट्यूब को हीट कर दिया। देखो यहाँ पे आपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड टेस्ट ट्यूब में लिया, फिर आपने ये टेस्ट ट्यूब को हीट कर दिया। फिर क्या किया, ये वाला जो बीकर है ना, इसमें अमोनिया है, फ्लास्क है ये, इसमें अमोनिया है, और मैंने ये रॉड जो है ना ग्लास का, ग्लास का क्यों होता है, बिकॉज ग्लास सबके साथ रिएक्ट नहीं करता, ठीक है। अगर प्लास्टिक का लेने गए तो हो सकता है प्लास्टिक यहीं पे जल जाए इसमें यूज़ करते वक्त, ठीक है। तो ये ग्लास का रॉड लिया, ये अमोनिया से, ये अमोनिया का थोड़ा सा मैंने यहाँ से अमोनिया लिया और यहाँ पे रख दिया। जैसे ही मैंने उसको यहाँ पे रखा, ये एच सी एल ऊपर से आ रहा था ऐसे, वो वहाँ पे अमोनिया के साथ मिक्स हुआ और यहाँ पे वाइट कलर का धुआं आने लगा, ठीक है। यहाँ पे देख लो आप, वो क्या बोलता है, a glass rod in the ammonia solution and hold on the top of the test tube. You will observe a white smoke emanating, emanating मतलब निकल रहा है वहां से, from the tip of the glass rod. What must have happened? क्या हुआ?
Due to heating HCl, vapour started coming out from the test tube. अगर आप किसी भी चीज को गर्म करोगे तो उसमें से वेपर आने का चांस है ना, धुआँ आने का चांस है। And NH3 gas came out from the solution on the glass rod. क्या हुआ, यहां से जब आपने इसको हीट किया तो इसका जो धुआँ आ रहा था HCl का, वो अमोनिया के धुएं के साथ मिक्स हो गया और साथ में वहां पे बन गया NH4Cl, ammonium chloride, जो हमको दिखा ना व्हाइट कलर का। The ammonia gas and hydrogen chloride gas reacted to form the salt ammonium chloride in gaseous state first. But immediately due to the condensation process at room temperature, it got transformed into the solid state. ठीक है, वो यहाँ पे जो व्हाइट धुआँ निकला वो क्या था, पहले तो NH4Cl था लेकिन गैस फॉर्म में, लेकिन ये पूरे रूम का टेम्परेचर ऐसा है कि वो गैस सीधा कन्वर्ट हो गया सॉलिड फॉर्म में। ओके, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है ना बच्चों। अगर आप 100 डिग्रीज पे पानी को हीट कर देंगे तो वो लिक्विड से क्या बन जाता है, गैस, करेक्ट, टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। अगर आप वही पानी को 0 डिग्री तक ले जाएंगे तो वो बर्फ बन जाएगा। उसका स्टेट जो है उसके टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जो NH4Cl बना, अमोनियम क्लोराइड बना, वो फटाफट से क्या बन जाता है, सॉलिड बन जाता है। As a result white smoke was formed. The chemical equation for this is as follows. देखो NH3 gas form में था प्लस HCl gas form में, क्या दिया दोनों ने मिलके, अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, अमोनियम क्लोराइड जो सॉलिड फॉर्म में आ रहा है। तो ये रिएक्शन अगर मैं यहां पे लिखूं, देख लो, NH3 जो गैस फॉर्म में है प्लस HCl जो गैस फॉर्म में है will give you NH4Cl जो सॉलिड फॉर्म में है। पहले आप ये सब देख के कंफ्यूज मत हो, पहले यही सब देखो। ठीक है, अब पहले चेक करेंगे कि बैलेंस है कि नहीं। यहाँ पे नाइट्रोजन एक है दोनों मिला के, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे हाइड्रोजन तीन प्लस एक चार, यहाँ पे भी चार, यहाँ पे Cl एक, यहाँ पे भी Cl एक, मस्त फ्री में बैलेंस किया हुआ इक्वेशन मिला है। ठीक है, ये क्या है, ये है अमोनिया, ये है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ये जो बना है ये है अमोनियम क्लोराइड। इसके नीचे लिख देना हमेशा, ये है अमोनिया, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड और ये है अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, तो ये रिएक्शन हुआ, दिख रहा है A plus B दोनों ने मिला के बनाया ए बी, इसलिए कौन से टाइप का रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, दोनों कंबाइन होके ये बनाया है। आया समझ में?
तो ये एक रिएक्शन हमने कर लिया, एक एक्टिविटी कर ली। एक्टिविटी टू क्या बोल रहा है वो, hold a magnesium strip in a pair of tongs and ignite. Tongs मतलब पकड़, ठीक है, और उसको आपको इग्नाइट करना है। कैसे करना है देखो मैं बताता हूँ। मैग्नीशियम की एक स्ट्रिप ली, उसको बर्नर के यहाँ पे ये पकड़ से पकड़ के रखा, इग्नाइट कर दिया, तो क्या होगा, हवा में ऑक्सीजन है, उसके साथ वो बर्न करेगा और आपको मिल जाएगा MgO, ठीक है। Mg को O2 के साथ मिक्स करेंगे, MgO यहाँ पे बैलेंस करके दिया हुआ है, बट हो क्या रहा है, on burning in air a white powder of magnesium oxide is formed. ये जो MgO है ना, मैग्नीशियम ऑक्साइड, ये वाइट कलर का पाउडर है। The reaction can be written in the form of equation as shown below. In this reaction magnesium oxide is formed as a single product by combination of magnesium and oxygen. दो लोगों ने कंबाइन किया और एक सिंगल प्रोडक्ट दिया। इसको बैलेंस करते हैं, देखो यहाँ पे एक बार कैसे बैलेंस करोगे आप, पहले Mg को बैलेंस करोगे, Mg already balance है, फिर ऑक्सीजन पे आओगे, दो ही चीज़ है। ऑक्सीजन यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, तो इसको दो कैसे बनाऊंगा, उसके आगे टू डाल दूंगा। जैसे ही उसके आगे टू डालूंगा Mg भी टू हो गया, करेक्ट। अगर Mg यहाँ पे टू है तो Mg यहाँ पे भी टू होगा। अब बैलेंसिंग चेक कर लो, दो Mg, दो Mg, दो ओ टू और ये भी O दो है, ठीक है। तो इस तरह ये इक्वेशन हो गया बैलेंस। आया समझ में? तो ये दूसरी एक्टिविटी हो गई। हम लोगों ने पहला जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन किया वो ये था और दूसरा जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन किया वो ये है। तीसरा यहां पे देख लो, take water in a beaker up to half of its capacity, add a few pieces of slaked lime which is calcium oxide, जिसका फॉर्मूला है CaO, उसको स्लेक्ड लाइम भी बोलते हैं। Calcium hydroxide is formed by combination of calcium oxide and water with generation of large amount of heat. ये एक बार मैं इसका बताता हूं कि कैसे हो रहा है। तो यहाँ पे एक बीकर में वाटर पड़ा था, उसमें आपने कैल्शियम ऑक्साइड के पीसेस डाल दिए, ठीक है। जैसे ही ये पीसेस अंदर हिट करेंगे वाटर को, क्या होगा, वो दोनों एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे, झगड़ेंगे, ऐसे ही समझ लो, ठीक है। और रिएक्ट करके वो प्रोडक्ट बनाएंगे जिसका नाम है CaOH twice, ठीक है। बट सिर्फ ये प्रोडक्ट नहीं बनाएंगे, और क्या होगा पता है, ये जो बीकर है ना ये गर्म हो जाएगा, जो कि पहले गर्म नहीं था। जैसे ये इसको हिट करेगा ये प्रोडक्ट बनेगा और गर्म, ये बीकर गर्म हो जाएगा, मतलब ये रिएक्शन से गर्मी पैदा होगी। ओके, गैस चालू करते हैं तो टोप कैसे गर्म हो जाता है, वैसे ही यहाँ पे ये जैसे ही अंदर डाला तो ये रिएक्शन होगा, ये फॉर्म होगा और ये गर्म बीकर आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देख लो, कैल्शियम ऑक्साइड को वाटर के साथ मिक्स किया तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिला आपको, CaOH twice. इसको ऐसे रीड करते हैं, CaOH twice, पूरा OH दो बार है, प्लस हीट, क्योंकि हीट जनरेट हुई इसीलिए वो गर्म हो गया ना बीकर।
ठीक है, यहाँ पे भी देख लो, दो कंबाइन करके बनाया एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। हीट तो अलग से है ना, केमिकल थोड़ी ना हीट। आया समझ में? तो ये भी है एक कॉम्बिनेशन रिएक्शन। ठीक है, तो हम लोगों ने तीन एग्जाम्पल्स देख लिए सिर्फ कॉम्बिनेशन रिएक्शन के। क्या होता है उसमें, दो कंबाइन करके एक केमिकल बनाते हैं। ठीक है, when two or more reactants combine in a reaction to form a single product, दो या दो से ज्यादा कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। ये डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, आनी चाहिए। ये टू और मोर, मोर नहीं, टू और मोर वर्ड यूज करना मत भूलना। ठीक है, इसको रिएक्टेंट्स बोलते हैं, देखो वन टू, इसको प्रोडक्ट बोलते हैं। ठीक है, याद रहेगा ना ये। चलो नेक्स्ट पे जाते हैं जो है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। इसके लिए आपने एक प्लेट पे शुगर लिया, ठीक है, प्लेट या ग्लास सॉसर है, उस पे शुगर लिया एंड बंसन बर्नर से उसको हीट किया। इसको बंसन बर्नर बोलते हैं। ठीक है, लैब में जो आपके बर्नर होता है, इसको जब हीट किया तो क्या होता है, ये जो सब्सटेंस है शुगर यहाँ पे, वो ब्लैक रेसिड्यू में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, एक ब्लैक पाउडर में। एग्जैक्टली क्या हो रहा है, शुगर का फॉर्मूला आपको पता है क्या? इतना मस्त खाते हो इतना ज़्यादा, लेकिन फॉर्मूला तो नहीं पता होगा। शुगर के ऊपर लिखा नहीं होता, ठीक है, चेक मत करना जाके मैग्नीफाइंग ग्लास से। शुगर का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. C carbon है, एच हाइड्रोजन है, ओ ऑक्सीजन है। तो कार्बन कितने हैं, बारह, हाइड्रोजन है बाईस, ऑक्सीजन है इलेवन। खाते वक्त गिना था क्या कभी? तो इसको आप हीट कर रहे हो, ठीक है, इसको आप हीट कर रहे हो तो क्या बन रहा है, आपको मिल रहा है कार्बन एंड वाटर। तो कार्बन है ना, इसलिए वो इतना काला कलर का एक रेसिड्यू बन रहा है। इसको बैलेंस करना मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ऑलरेडी सिखा दिया था। यहाँ देखो बारह कार्बन है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, बारह। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या बैलेंस करेंगे, ऑक्सीजन देख लो, यहाँ पे इलेवन है तो मैं यहाँ पे इलेवन डाल दूंगा। हाइड्रोजन कितना हो जाएगा, इलेवन टू सात ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू। तो ये ऐसे ही बैलेंस हो जाएगा। ठीक है, बारह carbon plus eleven hydrogen, eleven H two. आया समझ में? आपको दिखा एक केमिकल था जिसको आपने हीट किया तो वो टूट गया, डिकम्पोज हो गया, इसलिए इसको बोलते हैं डीकम्पोजिशन रिएक्शन। कंपोजन, कंपोज करना मतलब क्या, एक साथ उनको करना, डिकम्पोज करना मतलब उनको अलग कर देना। आया समझ में? तो इस तरह हमने डीकम्पोजिशन रिएक्शन का भी एक एग्जाम्पल कर लिया। The reaction in which there is only one reactant, one reactant giving rise to two or more products. यहाँ पे दो आए हैं, दो से ज्यादा भी आ सकते हैं, is called a decomposition reaction. भूलना नहीं है।
ओके, और आपको ऐसा लग रहा होगा शुगर का फॉर्मूला सबसे हार्ड है, याद ही नहीं होगा, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको, आप बाकी सब फॉर्मूले भूल जाओगे लेकिन शुगर का नहीं भूलोगे। C twelve H twenty two O eleven, ठीक है, इतना कॉम्प्लिकेटेड है इसलिए इतना मीठा होता है वो। आया समझ में? तो ये एक रिएक्शन हमने कर लिया। ऐसे ही आप बाकी रिएक्शन क्या करोगे, आप कैल्शियम कार्बोनेट लोगे और फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर लोगे, ठीक है। एंड then आपने क्या किया, आप हीट करोगे कैल्शियम कार्बोनेट को ऐसे टेस्ट ट्यूब में। आप देखो यहां से एक पाइप कनेक्ट कर दिया है इधर तक जाने के लिए और इसमें लाइम वाटर डाल दिया है। दो चीज ली थी हमने, कैल्शियम कार्बोनेट और फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर। ये टेस्ट ट्यूब को और ये टेस्ट ट्यूब को एक पाइप से कनेक्ट कर दिया। यहां पे कैल्शियम कार्बोनेट लेके उसको हीट किया। हीट करेंगे तो क्या होगा बताओ जल्दी से। हीट करने से यहां से जो गैस है ये वेपर में कन्वर्ट होकर ऊपर जाएगी और ये लाइम वाटर में मिक्स हो जाएगी। जब ये लाइम वाटर में मिक्स, मिक्स होगी तो कुछ चेंजेस आएंगे। क्या चेंजेस आएंगे? लाइम वाटर वाइट कलर का बन जाएगा, मिल्की कलर का हो जाएगा। मिल्की, मिल्क कैसा होता है वैसा। क्यों हुआ ऐसा? ये पूरा एक्सपेरिमेंट यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। जब आपने सी ए सी ओ थ्री को हीट कर दिया, डेल्टा मतलब ये जो साइन होती है इसको हीट बोलते हैं, याद है ना फर्स्ट लेक्चर में किया था। जब आप उसको हीट करते हैं तो क्या आता है, आपको मिलता है calcium oxide plus carbon dioxide. इसमें से आपको मिलता है calcium oxide plus carbon dioxide, ठीक है। और ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, ये लाइम वाटर को मिल्की बना देती है। अगर आपको ये करना है ना एक्सपेरिमेंट, तो लाइम वाटर में स्ट्रॉ डाल के आप फूक मारो मुंह से। आपको देखो, आप सांस लेते हैं तब ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और बाहर निकालते हैं तब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है। इधर से कार्बन डाइऑक्साइड अंदर गया इसलिए लाइम वाटर मिल्की हो गया ना। आप भी लाइम वाटर लो थोड़ा सा ग्लास में, ताकि मम्मी बोले नहीं कि वेस्ट मत करो और फटके ना पड़े, और स्ट्रॉ से उसमें फूंक मार दो अंदर, ब्लो करो अंदर। जब आप ब्लो करोगे तो लाइम वाटर मिल्की हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको चेक करना है कि होता है कि नहीं, हंड्रेड परसेंट होगा, हमने करके देखा था पहले स्कूल में, मुझे भी करके काफ़ी साल हो गए, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट को आपने हीट किया तो आपको मिला calcium oxide plus carbon dioxide. इससे कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ, यहां से जो कार्बन डाइऑक्साइड इसके अंदर गया ना, उससे लाइम वाटर मिल्की हो जाता है। ये देखने के लिए कि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हुआ है। तो ये रिएक्शन आप देखेंगे तो पहले से बैलेंस है, यहाँ पे एक सी है, यहाँ पे एक सी है, यहाँ पे एक सी, यहाँ पे एक सी, यहाँ पे तीन ओ, यहाँ पे भी एक प्लस दो तीन ओ। ये अप एरो का मतलब क्या होता है कि ये गैस है जो रिलीज हो रही है हवा में। अगर इसी की जगह पे डाउन होता ना ऐसा, तो उसको बोलते हैं प्रेसिपिटेट। वहां पे आपको कुछ सॉलिड सब्सटेंस मिलने वाला है। ये तो भाग जाएगा, गैस है ना, निकल जाएगा बाहर, ठीक है। देखो ना यहाँ से बाहर निकला ही ना, ये पाइप से बाहर निकल गया ना, इधर चला गया, वो घूमने चला गया।
ओके, इसमें इन लोगों ने एक और एग्जाम्पल दिया है हाइड्रोजन पेरोक्साइड का। जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड होता है ना बच्चों, वो बिना कुछ किए, देखो इसमें तो आपको हीट देनी पड़ती, गैस लगाना पड़ा था। हाइड्रोजन पेरोक्साइड पड़े पड़े ही, पड़े पड़े ही वो वाटर और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो जाता है, इसलिए उसको आप रख नहीं सकते बहुत ज़्यादा देर, या फिर उसको अगर रखना है तो बहुत स्टेबल कंडीशन में रखना पड़ता है, बिकॉज पड़े पड़े वो पानी बन जाता है, जिसका मतलब वो तो हमको नल में भी मिलता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड हमको नल में नहीं मिलता ना, लेने जाना पड़ता है। इसको बैलेंस करने के लिए क्या किया है, ये अलग से बैलेंस करके बताऊं पूरा, चलो करके बता लेता हूं आपको। ऐसा है ना, हाइड्रोजन पेरोक्साइड लिक्विड फॉर्म में बॉटल में रखा है, बहुत टाइम तक पड़ा रहा तो वाटर बन जाता है और ऑक्सीजन वहां से रिलीज होती है। देखो एक रिएक्टेंट में से टू और मोर प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, तो डिकम्पोज हुआ। बैलेंस करते हैं, इसमें देखो दो ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक और दो तीन ऑक्सीजन है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे भी दो हाइड्रोजन है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको दो बना देता हूँ तो क्या होगा, देखो ऑक्सीजन कितना हो गया चार, यहाँ पे ऑक्सीजन कितना है दो है, इसको भी दो बना दो तो वो भी बन जाएगा चार। क्यों? बिकॉज हाइड्रोजन भी चार है, देखो तो हाइड्रोजन भी इधर चार हो गया, हो गया ना बैलेंस। हाइड्रोजन दोनों तरफ चार, ऑक्सीजन देखो यहाँ पे टू टू जार फोर, इधर two O plus two O four, हो गया बैलेंस। ये हाइड्रोजन पेरोक्साइड, ये है वाटर, ये है ऑक्सीजन। एरो क्यों डाला? ऐसे ही टाइम पास के लिए नहीं डाला, वो ऊपर उड़ रहा है, गैस रिलीज हुई इसलिए एरो डाला। अगर सॉलिड होता यहीं पे होता तो मैं डाउन एरो डालता कि भाई सॉलिड यहीं पे बैठ जाएगा, ठीक है। तो ये डिकम्पोजिशन के भी हमने तीन रिएक्शंस कर लिए। आया समझ में? इसमें ये एक और चीज दी गई है, we have studied in the previous standard that water decomposes into hydrogen and oxygen. ये इलेक्ट्रोलाइसिस का आपने एक्सपेरिमेंट किया हुआ है पहले के स्टैंडर्ड्स में, जब आप वाटर के through electric current, acidulated water, acid वाला वाटर होता है उसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट पास करते हो तो वाटर डिकम्पोज होके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में बदल जाता है, और ये दोनों गैसेज हैं, दोनों रिलीज हो जाती है, गायब, कुछ दिखता नहीं है वहां पे फिर आपको। ये क्यों हो रहा है? बिकॉज आपने उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी दी, उसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट पास किया। इसको बैलेंस करना बहुत ही ईजी है, ये दो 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 इग्नोर करो और खुद से इसको एक बार बैलेंस करो, ठीक है। The chemical reaction in which two or more products are formed from a single reactant, two or more, देखो वन टू वन टू, टू से ज्यादा भी हो सकता है, from a single reactant is called a decomposition reaction. Okay, आया समझ में? पक्का? अच्छा, ये कैन यू रिकॉल हम करना भूल गए थे, इसके पहले वाला भी कर लेते हैं, पहले ये करते हैं। Is it possible to produce hydrogen by decomposition of water by means of heat, electricity या लाइट?
आपको हाइड्रोजन प्रोड्यूस करना है किसमें से? पानी में से। हाँ पॉसिबल है, अभी मैंने आपको बताया कि अगर आप वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिकल एनर्जी पास करेंगे, कौन सा वाटर? एसिडुलेटेड वाटर के थ्रू इलेक्ट्रिकल एनर्जी पास करेंगे तो क्या हो जाएगा? वो डिकम्पोज हो जाएगा हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में। ओके, ये प्रोसेस को इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं। अगर आपको इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ वाटर पे क्वेश्चन आया तो आप ऐसा लिखेंगे कि वाटर के थ्रू क्या पास किया? इलेक्ट्रिकल एनर्जी, इलेक्ट्रिक करंट, तो hydrogen and oxygen gas release होती है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? Is it possible? Yes, it is possible and that reaction is called electrolysis. Okay, इसके पीछे भी देखो एक क्वेश्चन दिया गया था यहाँ पे, use your brain power. What is the number of reactants in each of the above reactions? तो पहले फर्स्ट क्वेश्चन ये सॉल्व करते हैं। देखो तीन रिएक्शन, तीनों रिएक्शन में रिएक्टेंट्स कितने? रिएक्टेंट्स मतलब ये जो एरो है इसके लेफ्ट साइड में जो होते हैं वो। तो देखो एक दो, दो रिएक्टेंट्स, एक दो, इसमें भी एक दो, टोटल दो दो रिएक्टेंट्स है हर एक रिएक्शन में। वही तो दो कंबाइन करके कॉम्बिनेशन रिएक्शन कर रहे थे। ठीक है, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन आंसर हो गया, हर एक में कितने हैं? दो रिएक्टेंट्स हैं। सेकंड बोल रहा है what is the number of molecules of reactants taking part in the above reactions. अब बहुत स्मार्ट लोग बोलेंगे सीधा सर टू टू आंसर आएगा। नहीं, मॉलिक्यूल्स आप हमेशा बैलेंस करने के बाद ही बता सकते हो। यहां पे देखो ये बैलेंस्ड है ऑलरेडी, इसका मतलब यहाँ पे क्या है? वन है ना, एक ही मॉलिक्यूल है, कुछ नहीं मतलब वन। तो यहाँ पे इसका एक मॉलिक्यूल, इसका एक मॉलिक्यूल, कोई टेंशन नहीं है। जब यहाँ पे आओगे तो देखो बैलेंस करने के बाद यहाँ पे टू आ रहा था, तो ये दो मॉलिक्यूल है, इसके आगे कुछ नहीं मतलब ये एक मॉलिक्यूल है। यहाँ पे दो फॉर्म हुआ मतलब ये दो मॉलिक्यूल है। ठीक है, दो मॉलिक्यूल Mg के एक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करके आपको देते हैं दो मॉलिक्यूल ऑफ मैग्नीशियम ऑक्साइड। वो सब छोड़ दो, इसके दो मॉलिक्यूल, इसका एक मॉलिक्यूल, इसके दो मॉलिक्यूल, बस इतना ही पूछा है उन्होंने। ठीक है, यहाँ पे मुझे बताओ कितने मॉलिक्यूल्स हैं? इसके दो, क्या नहीं, कुछ नहीं आगे मतलब वन, तो इसका एक मॉलिक्यूल, इसका भी एक मॉलिक्यूल, इसका भी एक मॉलिक्यूल। ओके, हीट का मॉलिक्यूल नहीं होता भाई, ठीक है, मत करना वैसा। तो सेकंड भी हमने कर लिया। थर्ड, अच्छा सेकंड हमेशा याद रखना नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आप हमेशा बैलेंस करने के बाद ही फाइंड कर सकते हो, उसके पहले लिख दिया बैलेंस करने के पहले तो गलत हो जाएगा। जैसे ये वाले इक्वेशन में बैलेंस करने के पहले टू नहीं था, तो इसका आंसर क्या लिख देते आप? वन मॉलिक्यूल वन मॉलिक्यूल, जो गलत होता बिकॉज एक्चुअल में उसके दो मॉलिक्यूल है, बैलेंस करने के बाद पता चला था। थर्ड क्वेश्चन है how many products are formed in each of the above reactions. तो ये कॉम्बिनेशन रिएक्शंस थे सारे। कितना प्रोडक्ट है देखो, प्रोडक्ट मतलब एरो के राइट वाला पार्ट, एक प्रोडक्ट, यहाँ पे एरो के राइट में एक प्रोडक्ट, यहाँ पे एरो के राइट में एक प्रोडक्ट। ये हीट को है, अलग प्रोडक्ट नहीं है, ठीक है, वो तो बाय प्रोडक्ट एक हीट रिलीज होती है। तो तीनों में एक एक प्रोडक्ट था, तो हम बोलेंगे how many products, one product is formed in each of the above reactions. ये कौन से रिएक्शंस थे? कॉम्बिनेशन रिएक्शंस, ठीक है। तो इस तरह हमारे दो क्वेश्चन पूरे हो गए, दो टाइप पूरे हुए और दोनों के क्वेश्चन भी मैंने आंसर करके आपको दे दिए हैं। यहाँ पे पढ़ लेते हैं। Many degradation processes take place in the nature surrounding us. Organic waste is decomposed by microorganisms and as a result manure and biogas, manure बोल दो कोई प्रॉब्लम नहीं है, and biogas are formed. Biogas is used as fuel. ये बायोगैस का एग्जाम्पल आपको 50 जगह पर दे दिया है, मैन्योर फॉर्म करो, बायोगैस बनाओ, ठीक है, क्योंकि ये क्या वेस्ट में से कुछ अच्छा बन रहा है ना, जो वेस्ट है डिकम्पोज हो रहा है उसमें से आप बायोगैस बना रहे हो जो आप फ्यूल जैसा यूज कर सकते हो, तो बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। आपको अगर ये वेस्ट का देखना है ना, कोई भी कचरे का डब्बा, गार्बेज डंप होगा बहुत बड़ा, पता है रोड साइड पे होता है, वहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत गंदी स्मेल आती होती है। वो स्मेल क्यों आ रही है? बिकॉज उसमें जो सारा कचरा है ना वो डिग्रेड होके उसको सड़ा सड़ा के उसमें से बाय प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, ठीक है, कुछ अच्छे बन रहे हैं, कुछ खराब भी बन रहे हैं, लेकिन वो सड़ रहा है इसलिए उसमें से अलग अलग प्रोडक्ट्स बन रहे हैं जिसकी स्मेल बहुत खराब है, इसलिए आपको इतनी गंदी स्मेल आती है। कोई कोई कचरा ही बहुत खराब होता है जिसकी स्मेल होती है, but most of the times वो कचरा सड़ता है, उसमें से कुछ बाय प्रोडक्ट्स बनते हैं जिसकी स्मेल खराब होती है, इसलिए आपको गार्बेज डंप के बाहर बहुत बास आती है, ठीक है। तो ये जो नेचर में ना ऐसे बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी होती रहती है आपके सामने, लेकिन आपका ध्यान नहीं गया बिकॉज आप मोबाइल में देख रहे हो। चलो आजू बाजू देखो, चालू क्लास में आजू बाजू मत देखो, फटके पड़ेंगे, अभी स्क्रीन पे देखो, समझ में आया ये? डन हो गया। तीसरे टाइप पे जाते हैं। तीसरा कौन है? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डिस्प्लेस मतलब किसी की जगह से उसको भगाओ, ओके। अभी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जाम्पल चैप्टर शुरू हुआ तब भी देख लिया था हमने, उन्होंने वही यहाँ पे दिया हुआ है, तो मैं वो आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। चैप्टर के स्टार्ट में आपको दिया था कि जिंक डस्ट आपने ब्लू कलर के कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में डाला, ठीक है, ब्लू कलर का था वो। जैसे ही आपने इसमें जिंक डस्ट डाला, ठीक है, ये जो जिंक है ना बच्चों, ये जिंक कॉपर से बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, उससे कॉपर में, इसके पास कॉपर से बहुत ज़्यादा ताकत होती है। तो ये जैसे ही मिक्स करते हो तो ये कॉपर को क्या बोलता है, भाई तू निकल, मैं तेरी जगह ले लूँगा, ठीक है, बिकॉज कॉपर वीक है, कॉपर के पास डरने के सिवा, भागने से भागने के सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो हमको क्या मिलता है, जब ये कॉपर को यहाँ से भगा देता है, जिंक उसकी जगह पर चला जाता है, तो मुझे मिलता है जेड एन और एस ओ फोर। बट ये कॉपर अकेला कोने में तो पड़ा रहना चाहिए ना, बाहर तो निकलेगा ना, तो ये हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज ये जिंक जो है ये कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है। जिंक ने क्या किया, जिंक ने कॉपर को अपनी प्लेस से भगाया, अपनी प्लेस से डिस्प्लेस किया, उसको डिस्प्लेस किया मतलब उसको वहां से निकाला।
और खुद उसकी जगह ले ली Z N S O four. फिर बचा क्या, ये जो बेचारा कॉपर था सी यू, वो अलग से आ गया। ऐसा तो जिंदगी में बहुत बार होता है ना, दो बहुत अच्छे दोस्त होते हैं, तीसरा बंदा आता है जो बहुत ही स्मार्ट होता है और एकदम ही चंट होता है। क्या करता है, दोनों दोस्ती में दोनों की दोस्ती तोड़ के एक के जगह खुद को डाल देता है और पहले वाले दोस्त को अलग कर देता है। ठीक है, उसी को बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। अभी आपके साथ कभी हुआ होगा तो बताना कमेंट्स में। आया समझ में ऐसा क्यों हो रहा है? Because zinc जो है वो कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है। ओके, ये जो रिएक्टिविटी है ना, इसके बारे में एक पूरा चैप्टर है मेटलर्जी में, उसमें हम लोग स्टडी करेंगे कौन कितना ज्यादा रिएक्टिव होता है। The reaction in which the place of the ion of a less reactive element in a compound is taken by another more reactive element. इसकी जगह ये लेस रिएक्टिव है, ये मोर रिएक्टिव है, इसकी जगह ये मोर रिएक्टिव ने ले ली, ठीक है, by formation of its own ions. इसने खुद के आयंस बनाए और ये जगह ले ली। आयंस बनते हैं तभी जाके रिएक्शंस होते हैं, ठीक है। It is called a displacement reaction. Okay, अभी यहाँ पे दो और रिएक्शन दिए गए हैं, इनको आपको कंप्लीट करना है। देखो यहाँ पे कॉपर सल्फेट प्लस Fe दिया हुआ है यहाँ पे, तो इसमें क्या होता है, ये जो कॉपर है ना और ये Fe मतलब आयन, ये आयन भी कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है। बेचारा कॉपर बहुत वीक है, सब उससे आगे निकल गए। तो आयन क्या बोलता है, कॉपर तो भाग यहाँ से, और वो SO4 के साथ दोस्ती कर लेता है, बेचारा कॉपर अकेला रह जाता है। सिमिलरली जब कॉपर सल्फेट पीबी, पीबी मतलब लेड के साथ रिएक्शन करता है, तो लेड भी कॉपर को बोलता है चल भाग यहाँ से। वो क्या करता है, लेड कॉपर को उसके प्लेस से डिस्प्लेस करके सल्फेट के साथ दोस्ती कर ली, SO4 मतलब सल्फेट, और कॉपर बेचारा अकेला रह जाता है। ये वाला सैड इमोजी मत बनाना, मार्क्स कट जाएंगे भाई। कुछ बच्चे तो डाउट पूछ लेंगे कि सर ये इमोजी बनाना है क्या वहां पे, जोक तो समझेगा नहीं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे हो रही है, क्यों हो रही है? Because iron भी कॉपर से रिएक्टिव है, लेड भी कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है, यहाँ पे जिंक भी कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव था। तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बहुत ही इजीली हो गया हमारा। इसमें आपको नेम्स ऑफ प्रोडक्ट्स देने, ये क्या है भाई, आयरन सल्फेट, ठीक है, Fe मतलब आयरन, SO4 मतलब सल्फेट, और ये क्या है, Pb मतलब लेड, और ये है सल्फेट, तो इसको बोल देंगे लेड सल्फेट। लेड का स्पेलिंग LEAD होता है, ठीक है। अब आते हैं फोर्थ पेज, जिसका नाम है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इसमें वो बोल रहा है, आपने इक्वेशन 9 में ऑलरेडी देखा था कि white precipitate of silver chloride is formed by an exchange of silver and sodium ions present in the reactants. सुनने में ऐसा लगता है भाई क्या बोल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चलो रिएक्शन देखते हैं। इक्वेशन 9 देखो, यहाँ पे आपने AgNO3 लिया, AgNO3 मतलब सिल्वर नाइट्रेट का सोल्यूशन, ठीक है, उसको टेस्ट ट्यूब में रखा था और फ्लास्क में क्या रखा, सोडियम क्लोराइड का सोल्यूशन, ठीक है। अभी देख लो टेस्ट ट्यूब और इसके बीच में ये ग्लास है ना, ये लिक्विड दोनों टच नहीं कर रहे, लेकिन फिर किसी को मस्ती चढ़ी, उसने ये फ्लास्क हाथ में लिया और ऐसे ऊपर नीचे हिला दिया, तो टेस्ट ट्यूब का जो लिक्विड है इसके साथ मिक्स हो गया। मिक्स हुआ तो पता चला कि व्हाइट कलर का एक पेस्ट जैसा प्रेसिपिटेट फॉर्म हुआ है, ठीक है। वो व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट क्या है? व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट है सोडियम क्लोराइड, नहीं सिल्वर क्लोराइड का AgCl, ठीक है। तो यहां पे आप अच्छे से देख लो, AgNO3 plus NaCl ऐसे था। ये Ag ने क्या किया, Ag ने बोला NO3 तू मुझे पसंद नहीं, मैं जाऊंगा Cl के साथ, ठीक है। NaCl के साथ थी, उसने क्या बोला, NaCl मुझे तू पसंद नहीं, मैं जाऊंगी NO3 के साथ। तो ये दोनों ने एक्सचेंज फॉर्मूला यहां पे कर लिया, Ag चला गया Cl के साथ, बन गया AgCl, ये Na चली गई NO3 के साथ और बन गया NaNO3। दोनों ने एक्सचेंज किया, एक जन ने एक की प्लेस ले ली, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं कि Ag ने इसकी प्लेस ले ली और बेचारा सोडियम अकेला पड़ गया, ऐसा नहीं है। सोडियम के पास भी ऑप्शन था, सोडियम इधर चला गया, यहाँ पे एक्सचेंज स्वैपिंग हो गई, ठीक है। दोनों जन ने अपनी जगह चेंज कर ली, तो दोनों जन ने प्लेस चेंज की, इसलिए डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। और ये इक्वेशन ऑलरेडी बैलेंस्ड है, ओके, देख लो एक बार, ऑलरेडी बैलेंस्ड है ये कि नहीं है बैलेंस? कमेंट्स में मुझे बताओ कि बैलेंस है कि नहीं, और अगर नहीं है तो करके बताओ। फिर पता चला कि हाँ कुछ तो गलती हो गई, तो खुद को एक छोटा सा ऐसे टैप दे दो कि हाँ भाई गलती कर दी, ठीक है। मैं खुद को शाबाशी देने बोलता हूँ ना पीछे से, तो पीछे से थोड़ी टपली भी दे देना खुद को, जब छोटी सी गलती करो, बहुत जोर से मत मारना, लगेगी। किसके पास कंप्लेन करोगे कि किसने मारा तुझे? आया समझ में? डन है ना, डबल डिस्प्लेसमेंट समझ में आ गया, राइट? ठीक है। तो क्या है double displacement reaction? The reaction in which the ions and the reactants are exchanged to form a precipitate is a double displacement reaction. अदला बदली हुई दो तो फिर उसको बोलते हैं डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। Recall the activity 3 in which you added potassium chromate K2CrO4 into the solution of barium sulfate BaSO4, ठीक है। इसके ऊपर चार क्वेश्चन पूछे गए। ये एक्टिविटी फर्स्ट या सेकंड पेज पे दी गई थी। अब इसमें चार सवाल के भी आंसर देखते हैं और पहले देखते हैं कि रिएक्शन करके होता क्या है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया reaction, K two S O, K two C R O four और बी ए एस ओ फोर दोनों को साथ में मिक्स किया तो क्या होगा, ये जो के टू है ना, ये के टू चला जाएगा एस ओ फोर के साथ और ये जो बी ए है ना, ये चला जाएगा सी आर ओ फोर के साथ। ये दोनों अपनी जगह अदली बदली कर लेंगे, ठीक है। तो मुझे मिलेगा B A C R O four और दूसरा मिलेगा क्या मिलेगा, के टू एस ओ फोर। ये जो B A C R O four मिला ना, ये येलो कलर का प्रेसिपिटेट है।
ठीक है। और ये जो के टू एस ओ फोर मिला ना, ये सॉल्यूबल है, तो ये पानी जैसा ही रहता है अंदर। हमारे पास पहले पानी जैसा एक सोल्यूशन था जिसमें हमने B S O four solid डाला, जब डाला तो हमको B A C R O four yellow colour का मिला, प्लस उसी सोल्यूशन में के टू एस ओ फोर भी था। तो इसका नाम क्या है? पोटेशियम क्रोमेट। इसका नाम है बेरियम सल्फेट। ये क्या है? बेरियम क्रोमेट, और ये हो जाएगा पोटेशियम सल्फेट, पोटेशियम सल्फेट। अब हमको चार क्वेश्चन दिए गए थे। What was the colour of the precipitate formed? Yellow. First answer is yellow. Write the name of the precipitate. Name क्या है? Barium chromate. Write down the balanced equation for this reaction. ये ऑलरेडी बैलेंस्ड है, देख लो एक बार। एक बी ए, एक बी ए, दो के टू, दो के टू, एक सी आर ओ फोर, एक सी आर ओ फोर। एक एक करके चेक करना है। सी आर, सी आर, ओ चार, ओ आठ, ठीक है, चार और चार आठ होता है ना, देखो यहाँ पे ओ चार और ओ चार आठ, सब कुछ बैलेंस है। Will you call this reaction a displacement reaction और अ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन? ये आपके लिए सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है। जब मैंने रिएक्शन शुरू किया तब भी बोला कि क्या हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो वीडियो पॉज करो और अभी के अभी मुझे कमेंट्स में जाके बताओ कि ये कौन से टाइप का रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट की डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो यहां तक हमारा डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन खत्म हो गया। अब इसके बाद जो इतना बड़ा पैराग्राफ दिया है ना, वो एकदम ही टाइम पास है। इसमें बोला है endothermic and exothermic reaction. Endothermic मतलब ऐसे रिएक्शन जो हीट एब्जॉर्ब करते हैं, हीट अंदर खींच लेते हैं, ठीक है। हमने अभी ऐसे रिएक्शंस देखे थे जिसमें अगर आप टेस्ट ट्यूब में रखो उसको, उसको नीचे से बर्नर से हीट करो तो ही रिएक्शन होता था, ठीक है। हीट देने के ऊपर ही रिएक्शन होता था, उसके पहले नहीं होता था। ऐसे रिएक्शंस को बोलते हैं एंडोथर्मिक, मतलब इनको चटका देंगे ना तो ये हिलेंगे, वरना ये कुछ नहीं करेंगे। ऐसे रिएक्शंस एंडो, ठीक है, अंदर लेते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है एक्सोथर्मिक रिएक्शंस। ये ऐसे रिएक्शंस जो रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद गर्मी जनरेट होती है। जैसे मैंने आपको दो रिएक्शंस का एग्जांपल दिया था कि जो बीकर है वो गर्म हो जाएगा बिकॉज वो रिएक्शन से गर्मी रिलीज हुई थी। याद है कौन सा रिएक्शन कि बताऊं फिर से? ये वाला रिएक्शन था। पानी के अंदर आपने स्लेक्ड लाइम कैल्शियम ऑक्साइड डाला और इसको आपने ऐसे ही रखा तो क्या हुआ, ये दोनों मिक्स करके बना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से क्या था, ये बीकर गर्म हो जाता था बिकॉज साथ में हीट भी रिलीज हुई थी, ठीक है। ये याद है ना एक्सपेरिमेंट? तो इसको क्या बोलेंगे, एक्सोथर्मिक। थर्मिक का मतलब हीट होता है, ठीक है, एक्सो मतलब ये हीट बाहर देता है, ओके। तो हमारे पास एक्सोथर्मिक एंड एंडोथर्मिक दोनों के एग्जाम्पल्स हैं। एक्सोथर्मिक मैंने आपको बताया, एंडोथर्मिक भी हमने किया है, बताऊं कौन सा?
ये वाला एक्सपेरिमेंट देख लो, यहाँ पे जब तक यहाँ पे आग नहीं लगाएँगे ना तब तक ये रिएक्शन होगा ही नहीं। जैसे ही आपने आग लगाया कैल्शियम कार्बोनेट में से क्या हो जाएगा, आपको कैल्शियम ऑक्साइड प्लस आपके कार्बन डाइऑक्साइड के बबल्स यहाँ से जाएँगे और यहाँ पे लाइम वाटर के साथ मिक्स हो जाएँगे, इसलिए लाइम वाटर मिल्की बन जाएगा। पहले ट्रांसपेरेंट था, उसके बाद मिल्की बन जाता है। पर अगर ये आग नहीं लगाई, ये कीड़ा नहीं किया तो कुछ होगा ही नहीं। तो ये वाले रिएक्शन को हीट देनी पड़ती है, ये हीट एब्जॉर्ब करता है, इसलिए इसको बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। जो हीट देता है बाहर रिएक्शन को उसको बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। ठीक है, यहां देख लो, Heat is absorbed and given away in various processes and reactions. Accordingly, processes and reactions are classified as endothermic or exothermic. Endothermic and exothermic processes में क्या है? Heat from outside is absorbed during some physical changes. अभी मैंने आपको एक रिएक्शन बताया, फॉर एग्जाम्पल अभी इन्होंने देखो, देखो दूसरे दिए मेल्टिंग ऑफ आइस। जब बर्फ पिघलता है, वो क्यों पिघलता है? क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है, आपने क्लाइमेट चेंज के बारे में सुना होगा ना, ग्लोबल वार्मिंग, एंटार्क्टिका और आर्टिक की सबकी बर्फ पिघल रही है। क्यों पिघल रही है? बिकॉज दुनिया में गर्मी बढ़ रही है। तो आइस मेल्ट होती है, क्यों मेल्ट होती है? बिकॉज गर्मी हो रही है, गर्मी एब्जॉर्ब करते हैं वो। Dissolution of potassium nitrate in water, इसमें भी ये भी एंडोथर्मिक प्रोसेस है, ये हीट लेता है। Therefore these are endothermic processes. On the other hand heat is given away during some physical changes. आपके साथ किसी ने मस्ती करी, आपको गुस्सा आया, गर्मी निकली, ऐसे बोलते हैं ना, एक्चुअली गर्मी नहीं निकलती बट बोलते हैं सारे गर्म मत हो, है ना, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है वो। आपके से अंदर से गर्मी निकली हो, आप एक्सोथर्मिक हो। For example formation of ice from water, ठीक है, आइस बनाने के लिए पानी से। Dissolution of sodium hydroxide in water, इसको भी जब डिसॉल्व करो, डिसोल्यूशन करोगे तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगा वो। Therefore these are called exothermic processes. Heat बाहर आती है इसमें से। In the process of dilution of concentrated sulphuric acid with water, very large amount of heat is liberated. आप इलेवेंथ ट्वेल्थ में जाएँगे ना तो आपको कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड यूज करने मिलेगा अगर आपने साइंस लिया तो। तो जब आप उसको डाइल्यूट करोगे, उसका पावर कम करोगे, तो जो टीचर होगी ना लैब की, वो आपको बोलेगी, जो भी टीचर होंगे वो बोलेंगे कि लैब धीरे धीरे डालो पानी उसमें डाइल्यूट करने के लिए, बिकॉज जल्दी जल्दी में डालोगे तो बहुत ज़्यादा गर्मी एक साथ जनरेट होगी जो डेंजरस हो सकता है वहाँ पे एक्सपेरिमेंट के लिए, ठीक है, which may cause an accident. To avoid this, required amount of water is taken in a glass container and small quantity of concentrated sulfuric acid at a time is added with stirring. उसको ऐसे भाजी या सब्जी बनाते बनाते कैसे आप हिला हिला के सब्जी को ऐसे मिक्स करते रहते धीरे धीरे, वैसे ही आप स्टर करते हो उसको, स्टर करते करते ही आप उसमें डाइल्यूट करते हो। Therefore only a small amount of heat is liberated at a time. एक साथ किया बहुत सारा हीट लिबरेट होगा, हो सकता है टेस्ट ट्यूब भी गर्मी से टूट जाए, ठीक है।
आपको इलेवन में करने मिलेगा। अब इसके ऊपर एक एक्सपेरिमेंट दिया है नीचे, वो देख लेंगे बाद में। ये दोनों एग्जाम्पल मैंने ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। ये जो पहला एग्जाम्पल है, ये ये वाला डायग्राम है, ये वाला कैल्शियम कार्बोनेट को आपने हीट किया तो आपको क्या मिलता है उसमें से, देख लो यहाँ पे आपको मिलता है कैल्शियम ऑक्साइड। देखो कैल्शियम कार्बोनेट को हीट किया तो कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है, अगर मैंने गैस चालू नहीं किया होता तो ये होता ही नहीं। और एक्सोथर्मिक में मैंने आपको बताया था कैल्शियम ऑक्साइड और वाटर को जब आप एक साथ मिक्स करेंगे तो दोनों मिक्स होके बनाएंगे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जो गर्मी रिलीज करेगा और बीकर गर्म हो जाएगा। हीट रिलीज हो रहा है इसलिए बोलते हैं एक्सोथर्मिक रिएक्शन। आया समझ में? पक्का? तो आज का लेक्चर काफी लंबा हो गया है। आज हमने टाइप्स ऑफ रिएक्शंस तो समझे ही, प्लस हमने एंडोथर्मिक एंड एक्सोथर्मिक रिएक्शन भी समझे। टाइप ऑफ रिएक्शन कौन से कौन से समझे एक बार देख लेना है फिर से, नहीं ना आता है ना। कॉम्बिनेशन रिएक्शन, एक दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट कंबाइन करके एक रिएक्टेंट बनाते हैं। सेकंड वाला था, जल्दी से बोलो, डिकम्पोजिशन रिएक्शन, एक ही जो रिएक्टेंट है उसके टुकड़े होंगे दो से ज्यादा तो उसको बोलते थे डिकम्पोजिशन रिएक्शन। तीसरा था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, एक स्ट्रॉन्ग आयन दूसरे वाले को भगा देगा और उसकी जगह ले लेगा, उसकी प्लेस से उसको भगा देगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। डबल डिस्प्लेसमेंट में दो अपनी जगह एक्सचेंज कर लेंगे, डिस्प्लेस कर लेंगे एक दूसरे को, तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। एक एंडोथर्मिक रिएक्शन मतलब गर्मी लेता है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन मतलब वो गर्मी बाहर फेंकता है। याद करने के लिए आप बोल सकते हो कि किसी आपके दोस्त को गुस्सा आता हो तो उसका नाम रख लेना एक्सोथर्मिक, ठीक है। या फिर आप आपका खुद का नाम भी रख सकते हो ताकि आपको हमेशा याद रहे, गुस्सा आना मतलब हीट बाहर आना, एक्सोथर्मिक। ओके, तो ये लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, आपके लाइक करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है, प्लस दूसरों को भी ये वीडियो के बारे में पता चलता है, वो ये चैनल देखते हैं, चैनल का सपोर्ट बढ़ता है, ज़्यादा लोग वीडियो देखते हैं और मुझे मोटिवेशन आता है आप लोगों के लिए बेहतरीन ऐसे वीडियोस बनाने में, ठीक है। अगर चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो? इतने डिटेल में साइंस कोई नहीं पढ़ाने वाला। ये चैनल पे मैंने मैथ्स बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ाया है, बच्चे साइंस का रिक्वेस्ट कर रहे थे इसलिए साइंस भी मैं एक एक वर्ड टेक्स्ट बुक का लेके पढ़ा रहा हूँ। जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और बाजू में बेल आइकन है उस पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन आए और आप वो इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। मैं WhatsApp, Telegram, Instagram तीनों पे Yogesh Sir's Backbenchers के नाम से प्रेजेंट हूं। आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे, वहां पे बात कर सकते हैं मुझसे और बाकी सारी चीज़ें भी वहां पे डिस्कस होती है, पेपर्स एक्सचेंज होते हैं, डाउट्स भी क्लियर होते हैं, ठीक है। तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया। कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.